हेलो स्टूडेंट, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं claisen condensation reaction के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे कि claisen condensation reaction किस प्रकार से प्रोसीड करती है, उसके बाद में हम देखेंगे इसकी mechanism और लास्ट में आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूं जिससे कि यदि आपको claisen condensation reaction दी हुई है तो आप पांच सेकंड के अंदर उसका प्रोडक्ट बना लोगे। तो चलिए हम बात करते हैं claisen condensation reaction किस प्रकार से प्रोसीड करती है। तो देखिए, जब भी एस्टर के दो मोल की रिएक्शन बेस के साथ में करवाई जाती है और उसके बाद उसका हाइड्रोलाइसिस करवाया जाता है तो हमें बीटा कीटो एस्टर मिलता है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं एस्टर के दो मोल की रिएक्शन। यहां पर लिखा हुआ नहीं होगा कि एस्टर के हम दो मोल ले रहे हैं, हमें खुद से पता होना चाहिए कि जब claisen condensation reaction होती है तो एस्टर के दो मोल कंज्यूम होते हैं। और आपको पता कैसे लगेगा कि claisen condensation reaction है, वो भी मैं आपको अभी बताने वाला हूं। तो देखिए, एस्टर के साथ में आपको जब भी कभी बेस दिया हुआ हो, और बेस हम कौन सा लेंगे, C two H five O minus. तो एस्टर के साथ में जब भी आपको C two H five O minus base दिखे और उसका हाइड्रोलाइसिस भी अगर करवाया गया हो, और उसका हाइड्रोलाइसिस भी अगर करवाया गया हो, एच थ्री ओ प्लस यहां पर दिया गया हो, तो हमें पता लग जाना चाहिए कि ये तो claisen condensation reaction है। और होगा क्या, यहाँ पर एस्टर के दो मोल कंज्यूम होंगे और उसके reaction C two H five O minus base के साथ में करवाया जा रहा है और बाद में उसका हाइड्रोलाइसिस करवाया जा रहा है, तो हमें क्या मिलेगा, beta keto ester, beta keto ester हमें मिलता है, बीटा कीटो एस्टर हमें मिलता है। तो ये होती है claisen condensation reaction. तो चलिए हम देख लेते हैं कि एस्टर हम किस प्रकार का लेंगे और प्रोडक्ट हमें किस प्रकार का मिलेगा। तो उसके लिए हमें चलना होगा नेक्स्ट पेज पर। तो देखिए यहां पर हमने एस्टर लिया है आर सी ओ ओ आर। यहां पर हो सकता है कि दिया हुआ हो कि दो मोल हम कंज्यूम कर रहे हैं, या हो सकता है कि नहीं दिया गया हो। आपको खुद से पता होना चाहिए कि claisen condensation reaction में एस्टर के दो मोल कंज्यूम होते हैं। तो देखिए हमें किस प्रकार का प्रोडक्ट मिलेगा। यहां पर मैं लिख देता हूं R C W C H two C W O R. तो देखिए ये सारा ग्रुप है एस्टर ग्रुप, ये इसकी अल्फा पोजीशन हो गई और ये इसकी बीटा पोजीशन हो गई। तो देखो बीटा पोजीशन पे क्या है, कीटो ग्रुप है, इसीलिए इसको बोला जाता है beta keto ester, beta keto ester. यही रीजन होता है बीटा कीटो एस्टर बोलने का कि जो बीटा पोजीशन है वहां पर कीटो ग्रुप होता है। यहां पर आप देख सकते हैं कैसे पता लगा, ये हो गया पूरा एस्टर ग्रुप, ये इसकी अल्फा पोजीशन और इसके अगला वाला कार्बन ये हो जाएगा बीटा पोजीशन, तो इसलिए इसको बीटा कीटो एस्टर बोला जाता है। कौन सा बेस हम यूज कर रहे हैं, C two H five माइनस और फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करवाया जाता है। अब हम देखेंगे claisen condensation reaction की मैकेनिज्म, तो उसके लिए हमें चलना होगा नेक्स्ट पेज पर। जैसे हर एक कहानी में एक हीरो होता है, वैसे ही claisen condensation reaction की कहानी में जो हीरो होता है वो है C two H five O minus. ये क्या करता है, एस्टर के एक मोल को एनाइन में कन्वर्ट कर देता है। ये कैसे करेगा, देखिए इसके पास में ये इलेक्ट्रॉन है, ये लोन पेयर है, तो ये क्या करेगा, ये है एक बेस, तो इसको एसिड पसंद है और एसिड को भी बेस पसंद होता है। तो ये मान के चलो कि जब भी बेस को एसिड दिख जाएगा तो सबसे पहले एसिड बेस रिएक्शन होगी, क्योंकि बहुत फास्ट ये वाली रिएक्शन होती है। तो देखिए ये जो इलेक्ट्रॉन है ये क्या करेगा, इस हाइड्रोजन पर यहां पर अटैक कर देगा। क्यों अटैक करेगा, क्योंकि ये वाला हाइड्रोजन एसिडिक हाइड्रोजन है। जैसे ये हाइड्रोजन निकलेगा और इस कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आएगा तो वो रेजोनेंस के द्वारा स्टेबल हो जाएगा, इसलिए ये वाला हाइड्रोजन क्या है, एसिडिक हाइड्रोजन है। तो जैसे ये हाइड्रोजन यहां से निकलेगा तो देखो यहां पर एनाइन बन जाएगा। तो यहां पर मैं लिख देता हूं एनाइन किस प्रकार का बनेगा, सी एच टू, यहां से हाइड्रोजन निकल गया तो इस कार्बन पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, क्योंकि ये दोनों इलेक्ट्रॉन इस कार्बन के पास में आ जाएंगे। आगे जो भी है उसको हम एज इट इज लिख देंगे, C W O C two H five. अब देखिए एक मोल एनाइन में कन्वर्ट हो चुका है। अब क्या होगा, जो दूसरा मोल है एस्टर का, मैंने आपको बताया था कि एस्टर के दो मोल कंज्यूम होते हैं, तो यहां पर देखिए स्टेप टू में क्या होगा, C H three C double bond O O C two H five. ये एनाइन वाला कंपाउंड है उसको मैं एज इट इज यहां पर लिख रहा हूं सी एच टू, इसके ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज है। यहां पर आप देख सकते हैं C double bond O O C two H five. अब देखिए यहां पर होगा क्या, ये जो नेगेटिव वाला कार्बन है ये अटैक करेगा दूसरे मोल पर। अब सवाल आता है कि कहां पर अटैक करेगा, तो आप देख सकते हैं कि ये कार्बन और इस ऑक्सीजन के बीच में इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का क्या है, डिफरेंस है। इस ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है और इस कार्बन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कम है। तो होगा क्या, उसकी वजह से इस कार्बन के ऊपर डेल्टा पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और इस ऑक्सीजन के पास में डेल्टा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, पार्शियल डेल्टा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो होगा क्या, यहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी है तो ये माइनस चार्ज क्या करेगा, यहां पर अटैक कर देगा। जहां पर इलेक्ट्रॉन की कमी होगी वहीं पर ये अटैक करेगा। तो देखिए हम इसको एज इट इज ऐसा का ऐसा लिख देंगे, जैसे ये यहां पर अटैक करेगा तो इस कार्बन के पांच बॉन्ड बन जाएंगे, जो तो पॉसिबल है नहीं। तो ये जो बॉन्ड है इसके दोनों इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन के पास में चले जाएंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी इसकी ज्यादा है। अब देखिए मैं इसको ऐसे के ऐसे लिख देता हूं, सी एच थ्री, इस कार्बन पर जो ऑक्सीजन था उसके ऊपर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। और यहां पर देखो O C two H five है, इसको मैं यहां पर नीचे लिख देता हूं ओ सी टू एच फाइव, और जो ये अटैक किया है इसको मैं आगे ऐसे के ऐसे लिखता हूं सी एच टू, ये सी एच टू आ गया, फिर C double bond O फिर यहाँ पर O C two H five. अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जैसे ये नेगेटिव चार्ज नीचे आएगा तो होगा क्या, कार्बन के फिर से पांच बॉन्ड बन जाएंगे, जो तो पॉसिबल है नहीं, तो ये वाला ग्रुप यहाँ से लिविंग ग्रुप की तरह निकल जाएगा। और देखिए हमें प्रोडक्ट किस प्रकार का मिलेगा वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, सी एच थ्री, और देखो ये जो कार्बन था वहां पर डबल बॉन्ड ऑक्सीजन आ जाएगा, क्योंकि देखो इसने इलेक्ट्रॉन पेयर इस बॉन्ड को दे दिए हैं, बॉन्ड में कन्वर्ट हो चुके हैं। तो देखो यहाँ पर क्या बचा, C H two C double bond O और यहाँ पर ओ, फिर सी टू एच फाइव, ये यहाँ पर आ गया। अब आप देख सकते हैं ये वाला पूरा जो ग्रुप है वो तो एस्टर का ग्रुप है, ये पोजीशन हो जाएगी अल्फा पोजीशन और ये पोजीशन हो जाएगी बीटा पोजीशन। तो हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि जैसे ही हम एस्टर के दो मोल की रिएक्शन किसी बेस के साथ में करवाते हैं तो हमें बीटा कीटो एस्टर मिलता है। देखो यहाँ पर हमें बीटा कीटो एस्टर मिल चुका है। तो ये हमने देखा इसकी मैकेनिज्म। तो देखो सबसे पहले हमने क्या देखा कि एस्टर की जब रिएक्शन हम बेस के साथ में करवाते हैं और उसके बाद में उसका हाइड्रोलाइसिस करवाया जाता है, तो देखो हम हाइड्रोलाइसिस क्यों करवाते हैं, क्योंकि देखो ये जो मोल निकला है C two H five O minus, C two H five O minus, जैसे हम इसका हाइड्रोलाइसिस यहाँ पर करवा देंगे तो होगा क्या, ये जो C two H five O minus है इसको भी क्या मिल जाएगा, हाइड्रोजन मिल जाएगा, और इसके साथ में यहाँ पर क्या मिल जाएगा, C two H five O H. ये हो गई इसकी मैकेनिज्म। मेन तो यही था कि हमें बीटा कीटो एस्टर मिलता है, किस प्रकार से मिलता है ये हमने देख लिया। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक मोल को एनाइन बनाएंगे और दूसरे मोल के ऊपर उसका अटैक करवा देंगे। तो देखिए अब मैं आपको शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं। यहां पर मैंने एस्टर के दो मोल लिख लिए हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सीओ के बगल वाले कार्बन पर एनाइन बनाएंगे। एक मोल का हम क्या करेंगे, सीओ के बगल वाले कार्बन पर एनाइन बनाएंगे और दूसरे मोल पर उसका अटैक करवा देंगे। जैसे ही दूसरे मोल पर हम अटैक करवाएंगे तो ये वाला ग्रुप यहां से निकल जाएगा। तो हमारा प्रोडक्ट यहां पर क्या बनेगा, C H three C double bond O. अब देखो कॉपी करके लिखना है साफ साफ, यहाँ पर देखो सी एच टू जुड़ जाएगा, फिर ये सी डबल बॉन्ड ओ यहाँ पर आ जाएगा, फिर O C two H five यहाँ पर आ जाएगा। ये हमें मिल गया बीटा कीटो एस्टर, ये अल्फा पोजीशन, ये बीटा पोजीशन, तो बीटा कीटो एस्टर। इस प्रकार से आपको प्रोडक्ट बनाना है। और सबसे मेन चीज आपको ध्यान रखनी है, जब भी आपको कभी ऐसा दिख जाए कि बेस दिख जाए और उसका हाइड्रोलाइसिस करवाया जा रहा है और एस्टर के आपका दो मोल भी दिख सकता है या फिर एक मोल भी लिखा हुआ हो सकता है, आपको हमेशा ध्यान रखना है कि रिएक्शन हमेशा मोल्स में होती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक मोल ही पड़ा होगा, लाखों करोड़ों मोल एस्टर के पड़े हुए होंगे, लेकिन एक बार जब रिएक्शन बीटा कीटो एस्टर बनता है तो दो मोल कंज्यूम होते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको Claisen condensation reaction क्लियर हो गई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे अमेजिंग वीडियोस आप देखना चाहते हैं organic chemistry के तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारी प्लेलिस्ट को भी चेकआउट कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगर organic chemistry से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी आपको क्वेरी आती है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको टेलीग्राम का लिंक, इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहां पर आप मुझे मैसेज करके आप अपनी प्रॉब्लम्स पूछ सकते हैं।